मध्यप्रदेश के मुख्यमंद्री मोहन यादव का बयान आया सामने उन्होंने कहा कि प्रदेश में नहीं होगी कोई योजना पर लाडली बहन योजना और लाडली लक्षमी योजना सुचारू रूप से जारी रहेगी नमस्कार दो खबरदान यूज में आपका स्वागत है मध्यप्रदेश में वेग कांफ्रेंस के दारान मुख्यमंद्री मोहलियादव ने कहा कि लाडली बहनों के इस हाते में 6 महीने में 9455 करोड की राशी दी जाएगी पत्रिकारों से बाच्चित के दारान मुख्यमंद्री ने यह भी बताया कि प्रदेश में 11,000 युवाओं को न्यूक्ति पत्र सौपे जा चुके है रोजगार दिवस के आउसर पर 7,000,000 युवाओं के 5,000 करोड भी दे गए है साथी प्रदान मंत्री किसान सम्मान निदी के तहट 80,000,000 से अधिक किसानों के खाते में 1,800 करोड से अधिक किराशी ट्रांस्पर कर दी गई है इस दोरान मुकी मंत्री मुहन्यादा ने याभी कहा कि प्रदेश में प्रतीमा निर्मान को लेकर बड़ाव फैसला किया गया है यहां कोई भी प्रतीमा आए बाहर से नहीं मंगवाई जाए बलकि प्रदेश की कलाकारों की सहयोग से ही मुलतिया बनाई जाएंगी एते ही रोचिक पनुरंजन और देश तुरिया की खबरों से रूबरूप होने के लिए देखते रहे दखबरदार न्यूज और हमारे चैनल को फॉलो और सब्स्राइब जरूर कर ले जैसे हमने कहा था कि कोई योजना बंदनी होगी और सभी योजनाओं को समान रूप से सरकार चालू रखेगी लाड़ी बेहना योजना के बारे में भी हमने वोई जो दिया गया बचन निभाया है लगातार हमारी एक करोड़ उन्तिस लाग बेहनों के खाते में अभी तक 9455 करोड़ रुपी की रासी का अंतरण हमारे द्वरा कर दिया गया इसी प्रकार से लाड़ी लक्ष्मी ओजना में छे माह में 23888 लाड़ी बेहनाओं के खाते में बालिकाओं के 34 करोड़ की रासी अंतरित की गई रसोई गेस सिलेंडर के लिए 45,90,000 बेहनों के खाते में 118 करोड़ की रासी का अंतरण किया है आपकी जानकरी के लिए के बेहनों को जो हमने कहा था कि 450 लुए में गेस सिलेंडर देंगे गरीब बेहनों को तो वो हम बराबर दे रहे हैं चुनाओं में बहुत जुड़बो लगाया कि यह नहीं दे रहे हैं हमने उनको चुनोती दी थी कि बताई यह पईसे जा रहे कि न जा रहे है और यह मैंने बताया आपको के 118 करोड़ रुप्या उनके खातों में गया है और छोटी मोटी रसंख्या नहीं है 45,99,000 लाडली बहने हैं जिनकी खाते में यह रसंख्या का सिलेंडर का पईसा गया है